राधे कृष्णा मेरी यूट्यूब फैमिली। तो फ्रेंड्स आज है मेरी शादी की सालगिरह और प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा। आज मैं आपको बताऊंगी मेरी शादी की मतलब कितने साल हो गए हैं मेरी शादी को और मेरी शादी कैसे हुई थी, लव मैरिज थी, अरेंज मैरिज थी, हर बात आपसे शेयर करूंगी। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा। और आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अभी मैं उठ गई हूँ और अभी बच्चे तो सो रहे हैं। तो चलिए अभी मैं सुबह सुबह सारे घर के काम निपटा लेती हूँ। शादी की सालगिरह हो, बर्थडे हो, हम लोगों को काम तो करने ही पड़ते हैं। तो पहले काम कर लेती हूँ घर का, फिर आपसे मिलती हूँ।
तो फ्रेंड्स आज मुझे सुबह से अभी तक बिल्कुल टाइम नहीं मिला है, बस मैं काम ही कर रही हूँ। तो अभी तो फ़िलहाल मैं यहाँ पर देखिए मैरिनेट कर रही हूँ चिकन, तो इसे मैं फ्राई करूँगी और मैं आज दो तरीके से बनाऊँगी चिकन। तो फ्रेंड्स ये तो मेरे को फ्राई करना है और इसकी मेरे को चिकन की सब्ज़ी बनानी है। तो यहाँ पर मैंने सारे मसाले वगैरह डाल दिए हैं और आपको मैंने पहले शेयर किया हुआ है मैं किस तरीके से मैरिनेट करके रखती हूँ चिकन को। तो यहाँ पर मैंने देखिए एक पैकेट लिया है छोटा वाला चिकन मसाला, जिसे भी इसमें डालकर अच्छे से मिलाकर रख देना है। और मैं इसे कम से कम एक घंटे के लिए रखूँगी रेस्ट करने के लिए। जब तक मैं ये जब तक रेस्ट होगा ना तो मैं जब तक मसाले वगैरह भून लूँगी। तो काफ़ी अच्छे से भून के रखूँगी मसाला ज़्यादा टाइम के लिए। और ये ब्रूनो के लिए चिकन रखा हुआ है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर यही तैयारी कर रही हूँ मसाले को भूनने के लिए। तो यहाँ पर मैंने तीन बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और तीन चार तेज़ पत्ता, थोड़ा सा शाही जीरा, दो दालचीनी के टुकड़े डाल दिए हैं पहले। और अभी यहाँ पर मैंने दो से तीन बड़े प्याज ले लिए हैं। तो इसे हम हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। जब प्याज भून जाएंगे अच्छे से, ये देखिए हल्के लाल हो रहे हैं प्याज, तो बस अब मैं इसमें जो ग्रेवी मैंने तैयार करके रखी हुई है वो डाल दूंगी। तो इसमें फ्रेंड्स प्याज और हरा धनिया है, बस इसी का पेस्ट तैयार किया है। अदरक लहसुन का पेस्ट ये मैं ऊपर से डाल रही हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए डेढ़ चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच भर के मैंने अदरक का पेस्ट डाला है। और इसे हम अच्छे से भूनेंगे मध्यम आंच पर। तो जितना अच्छा हम मसाले को भूनेंगे उतना अच्छा टेस्ट आता है चिकन का। तो यहाँ पर मैंने तीन बड़े टमाटर ले लिए हैं, इन्हें भी पीस के रख लूँगी मैं। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बोला था जैसे कि आज मेरी शादी की सालगिरह है और मैं आप आपको बताऊंगी कि मेरी शादी को कितने साल हो गए हैं। तो फ्रेंड्स मेरी शादी को हो गए हैं सत्रह साल, जो काफ़ी लंबा टाइम है और काफ़ी उतार चढ़ाव आते हैं शादी में हमारे, और मेरे भी बहुत से आए उतार चढ़ाव, लेकिन खैर हम दोनों ने कभी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा।
क्योंकि फ्रेंड्स हम दोनों का लव मैरिज है, हम दोनों ने भी लव मैरिज की थी। और आपको तो पता ही है लव मैरिज वालों को कभी भी फैमिली का सपोर्ट नहीं मिलता है, मिलता है लेकिन उतना नहीं मिलता है जितना अरेंज मैरिज वालों को मिलता है। तो बस ये चीज़ हमारे साथ भी हुई थी और अभी भी वही चीज़ है फ्रेंड्स। इसलिए हम दोनों अपने में ही खुश रहते हैं, ज़्यादा भी टेंशन नहीं करते। ठीक है, जिसे हमें पूछना है पूछे, जिसे नहीं पूछना है ना पूछे, अपने में ही खुश रहते हैं। और खैर लड़ाई झगड़े तो हर किसी में होते ही हैं, कपल्स में, हम में भी होते हैं। तो फ्रेंड्स सत्रह साल काट लिए तो और आगे भी कट जाएंगे लड़ झगड़ के। और हस्बैंड वाइफ का तो यही रिश्ता है, लड़ने झगड़ने का, मनाने का, तो बस यही चलता रहेगा आगे भी। तो बस बातें करते करते यहाँ देखिए पूरी ग्रेवी अच्छे से पक गई है और यहाँ पर मैंने चिकन इसमें डाल दिया है। और बस अब इसे मैं ना कुछ भी नहीं डालूँगी, बस इसे ढक के रख दूँगी मध्यम आंच पर और बीच बीच में इसे देखती रहूँगी। बस इसे आधे घंटे के लिए मैं मध्यम आंच पे पकने के रख दूँगी, तो ये पक के तैयार हो जाएगा। तो हमारा चिकन बन के तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये दो किलो चिकन था, इसमें एक पैकेट मैंने जब मैरिनेट किया था जब डाला और एक पैकेट अभी डाल रही हूँ चिकन मसाले का। तो बस अब मैं इसे कुछ नहीं करूँगी, डाल दिया है, इसे ढक के रख दूँगी तो मध्यम आंच पे होता रहेगा। और अभी मैं चिकन फ्राई कर रही हूँ, तो उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर मैदा ले लिया है और मैदे में मैंने सारे मसाले डाल दिए हैं। और अब हम इसमें चिकन को अच्छे से लपेट लेंगे और फिर इसे अच्छे से लपेट कर हम डीप फ्राई कर लेंगे फ्रेंड्स। तो इसकी रेसिपी मैंने अपने पिछले वीडियो में डाली हुई है, अगर आपको देखना है तो प्लीज़ आप मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं, उसमें आपको पूरी रेसिपी मिल जाएगी। और फ्रेंड्स आज मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मैंने लव मैरिज किया है या अरेंज मैरिज, क्योंकि मुझे उससे पता चल जाएगा आपने मेरा कितना वीडियो वॉच किया है। तो मुझे आज जानना है कौन कौन मेरा वीडियो कितना देखता है। तो आपको मेरा अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने मेरा मतलब चिकन भी बन गया था और यहाँ पर मेरे जो चिकन फ्राई किया था वो भी हो ही गया था। और मुझे आज बनाना था मटर पनीर, क्योंकि क्या होता है ना, कुछ लोग चिकन खाते हैं, कुछ लोग नहीं खाते। जो नहीं खाता है उसके लिए मैंने मटर पनीर बनाया था। और खैर घर पे कोई भी नहीं आया था क्योंकि मेरी सिर्फ छोटी वाली ननद आई थी और भांजी का है ना एग्ज़ाम है तो वो उसकी तैयारी कर रही है अपने एग्ज़ाम की। और मम्मी पापा के लिए मैंने यहीं से खाना भेज दिया था, वो भी नहीं आए थे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मटर पनीर की भी सब्ज़ी बनाई थी जो मैंने आपसे शेयर नहीं की है। अगर आपको ये चाहिए तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं इसकी भी रेसिपी आपको ज़रूर से शेयर करूँगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये घर पे ही बनाया हुआ था केक, क्योंकि मार्केट से तो नहीं लाए थे, घर पे ही बना लिया था। और ये देखिए हम लोग <laughs> केक काट रहे हैं और मेरी ये ननद है छोटी वाली, तो बस दीदी आई थी। और जो घर बना था ना वो दीदी का ही है, जो मैंने आपको वीडियो डाला था वो दीदी का ही है, इन्हीं दीदी का घर है। और यहाँ पर बस हमने हमारी एनिवर्सरी इस तरीके से सिंपल तरीके से बनाई थी फ्रेंड्स। तो अगले वीडियो में मिलते हैं, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।